अगर आप जाओगे तो उन्होंने अपने इंफॉर्मेशन में यह दे रखा है mode of examination जो need 2020 का होगा that is pen and paper based जो पहले चल रहा था कि online test होगा या year में 2 times होगा फिलाल 2020 से तो यह implemented नहीं है अभी एक ही बाद test होगा और वो भी pen and paper based जैसा मतलब अभी हम लोग दे रहे है offline mode पर second registration आपका start होगा second to 31st of December जो form filling date है वो second से लेकर के 31st of December 2019 downloading of admit card admit card आपको कबसे अभलेबल होने start हो जाएंगे 27th March 2020 से admit card आप download कर सकते हो examination की date हमें मालू में 3rd of May है and date of announcing result इस बार officially वो सो करें 4th of June 4th of June को आपका need का result आ जाएगा तो यह सारी चीज़े हैं जो declared है slavers में कोई change नहीं है पार्टर्ण में कोई change नहीं है 180 questions रहेंगे और 4 marks each questions carries the 4 marks and negative जो रहता था minus 1 रहेगा इस pattern में कहीं कोई change नहीं है यह जरूर है कि Ministry of Health and Family Welfare ने अभी अपने recent notification में यह answer दिया है कि aims और zip mark को 2020 से cancel किया जा रहा है यह confirm news और officially declared हो चुका है कि अब 2020 से aims और zip mark का exam नहीं होगा अगर हमें किसी medical college में aims हो या किसी भी medical college में admission लेना है तो सिर्फ एक single exam देना है that is need तो यह officially declared हो चुका है इसमें कहीं कोई confusion नहीं है and it is implemented from 2020 and onwards ऐसा उनके official paper में लिखा हुआ है कुछ बच्चे questions यह पूछ रहे है कि sir syllabus क्या अलग होगा अगर aims VC के साथ conduct होगा जिब्मर का क्या weightage रहेगा किस rank में कौन सा college मिलेगा तो अभी तक जैसा होता आया वही रहेगा अगर आपकी rank अच्छी है तो आपको अच्छा college मिलेगा और अगर rank आपकी पीछे है तो आपके according आपको college मिलेगा पैटर्ण में कोई change नहीं है जीके अभी तक कुछ भी ऐसा नहीं कि जीके पूछी जाएगी या assertion and region के जो questions है वो भी मेरे इसाब शब नीट में नहीं आएगे जैसी तयारी आप नीट के लिए कर रहे थे वैसी तयारी आप continue अपनी start रखो और किसी भी confusion में मत पढ़ो किस labels change हो जाएगा या paper का label hard हो जाएगा जैसा आप NCRT based नीट के लिए तयारी कर रहे थे वैसी तयारी आप करते रहे है अगर कुछ भी change होगा तो मैं आगे आपको inform करूंगा Thank you